अगर आप बड़े वाले साबुदाने को पानी में भिगा कर पॉफ करेंगे एक एक साबुदाना पॉफ होगा एक कप नाइलाउन साबुदाना लिया है जिसे मूटा वाला साबुदाना भी कहते हैं एक चम्मच पानी लिया है पानी को इस तरह से स्प्रिंकल कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे सब भी साबुदाने में पानी लग जाना चाहिए मिक्स हो जाने के बाद ढग कर पांच मिनिट के लिए दग देंगे और यह ले लिया है एक कप मकाना जब तक साबुदाना भीग रहा है मखाने को भून लेंगे कडाई में तेर ही कुछ में नई यह इसे dry रोस कर लेता है पाच से छे मिनिट में यह बुन जाएगा मकाना भुन कर क्रिस्पी हो गया है इसे निकाल लेंगे मखाने को एक प्लेट में निकाल दिया है साबुधाना इस तरह से चिपक चाएगा इसे ऐसे अलग-अलग कर लीजेगा हलका सा ये उपर से गीला होगया है उपर से गीला होने के चारण ये कैसे रोज पूता है क्यों होता है चलिए आपको आगे बताऊंगी मैं कड़ाई में घी या तेल जिसमें भी आप फ्राय करना चाहते हैं गरम होने के लिए रख दीजे साबुधाना फ्राय करने के बाद आपको जिस बरतन में निकालना है उसमें किचन टॉयल लगा कर रख लीजे इस तरह से छन्नी रखना है पहले एक साबुधाना डाल कर देखेंगे बबल्स आना शुरू हो गया है इसका मतलब है तेल गरम हो गया है तुरंथ ही 30 से 40 सेकंड के अंदर साबुधाना उपर आना चाहिए इतना तेल गरम करना है यह दिखें यह आ गया अगर आपको हाथ से डालने में डर लग रहा है इस तरह से चम्मस से धीरे से इसमें छोड़ देगे अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी से भी पसंद आ रही है टिप्स और टेक्स पसंद आ रहे हैं प्लीज लाइट शेर जरूर कीजेगा और मुझे यह पताईएगा आप लोग यह रेसिपी कहां से देख रहे हैं मुझे यह जानना बहुत अच्छा लगता है फ्लेम को मीडियम कर देंगे इसे चलाते रहे एकदम एवनली अंदर तक बहुत अच्छे से पॉप हो जाएगा यह देखे यह पॉप होना शुरू हो गया है यह जो इसमें अभी आवाज आ रही है यह आवाज आना बंद हो जाएगी तो समझ दीजे पॉप हो गया है फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखना है साइज में भी दो से तीन गुना फूल जाता है पानी लगाने के कारण उपर से गीला हो जाता है इसलिए पॉप होने में टाइम लेता है अंदर तक फॉप होता है अगर आप इसे डारेक्ट दूप में रख देते हैं अच्छे से सुखा लेते हैं और फिर पॉप करने जाते हैं तो उपर से तो हो जाता है पर अंदर से नहीं हो पाता है देखी मैं इसे चला रही हूँ आवाज आना बिल्कुल बंद हो गई है चट चट की आवाज नहीं आ रही है इसका मतलब है यह पॉप हो गया है निकाल लेंगे तेल को अच्छे से निकलने देंगे और इस समय फ्लेम को थोड़ा सा पढ़ा लीजे क्योंकि इस समय तेल ठं बस ध्यान ही रखना है कि हमें सेफ उसके पाँच मिनट तक भूण गया वैसा नहीं करना है तुर से ड्राय हो जाएगा उसके पॉप नहीं होगा चट-चट की आवाज आना बंद होगी है इसे निकाल लेंगे तेल को अच्छे से जारेंगे से निकाल लेंगे तेल को अच् आपको कच्छी मुंफली लेली है इसे भी तल लेंगे वैसे आप चाहे तो भून कर भी डाल सकते हैं फ्लेम को मीडियम रखना है मुंफली इस तरह से फूटने लगी है उसका तड़कने लगा है इसका मतलब है मुंफली फुन गई है और काफी दिर तक गरम रहने के करण बाद में भी हो जाती है अभी अगर आपको कच्छी लग रही है निकाल लेंगे दिखिए पेपर ने कितना ओयल स्टोक कर लिया है साबुदाने का एक्स्ट्रा ओयल निकल गया है अभी इसके ओपर दूसरा पेपर लग दे लिए और तली हुई मुंफली भी स्क्योपर डा इसी समय इसमें काजू बीच में से कट करके डाल देंगे काजू बहुत जल्दी हो जाते हैं इसलिए बाद में डालेगा और यहां पर एक से डेड़ चममच मगज बीज लिया है इसे सबसे लास्क में डालेंगे यह दिखिए मगज बीज भी फूल गया है काजू और बाद लिए इकस्टा ओयल निकल जाएगा अगर आपके पस अलूल अच्छा है वह भी फ्राय कर लेना है नहीं है अवाइड कर सकते हैं अलूल अच्छा बहुत ही जल्दी से अव्राय हो जाता है इसलिए इसे ध्यां विजिए तुरंट यह निकाल लीजे नहीं तो लाल होने सौप्ट कर देगा मेंच हो गई है इसी समय इसमें कडी बतार ह Points निकाल लेंगे इस तरह से जाड़ती हूए अबढ़ पीपर निकाल लेंगे इसमें मगपान डाल ँफ동 allow एक बरतर में एक चमच सीधा नमक आध चमच भुणी कालेमेच पौडर एक छोटा चमच भुनą जीरा पौडर एक चमच आमचूर पौडर या पर टेस्ट के पालनेग आमचूर पौडर आधा चमच पीसी हुई चीनी डालेंगे इसे divtak कर लेंगे इस मसाले को इसमें ही डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है रेडी है व्रत का नमकी बीना व्रत के भी इंज़ाय कर सकते हैं रूम टिंपरिचर पर आ जाने के बाद आप इसे एक से तेड़ मैने तक फ्रिज के बाहर स्टोर कर सकते हैं बिलकुल वैसा का वैसा ही क्रंची और टेस्टी रहेगा साबूदानी के उपर हलका सा पानी लगा कर फ्राइ करने से पॉफ करने से एक एक साबूदाना अंदर तक क्रंची करारा और पॉफ होता है मौसम कोई भी हो फ्राइ करने का तरीका यही रहेगा अचानक गेस्ट आने पर भी सर्व कर सकते हैं और चाय के साथ भी enjoy कर सकते हैं वरत में तो खाही सकते हैं बनाइए खाये enjoy कीजिए बाबाई